यदि आपने मॉल में बने टॉयलेट को कभी यूज़ किया है तो आपने इस बात पर ध्यान दिया होगा कि इन जगहों के टॉयलेट्स का दरवाज़ा नीचे से खुला हुआ होता है। फ्लो और दरवाजे के बीच में इतना ज़्यादा GAP रखा जाता है कि कोई भी व्यक्ति टॉयलेट का उपयोग करने से पहले इसके बारे में ज़रूर विचार करता है कि इतना GAP क्यों रखा गया है। इंजीनियर्स की यह क्रिएटिविटी सार्वजनिक रूप से गलत व्यवहार पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगाती है। वैंडलिज्म यानी बर्बरता, ग्राफिटी या भित्ति चित्र, ड्रग अब्यूज और यहाँ तक कि सेक्स जैसी गतिविधियों को होने से रोकती है। इस क्रिएटिविटी के ज़रिए सार्वजनिक स्थान पर कई तरह के बुरे व्यवहारों में वास्तव में कमी आई है और लोग महसूस करते हैं कि यह एक सार्वजनिक स्थान है और वहाँ कुछ बेवकूफ़ी करने से बचते हैं। फर्श और दरवाजे के बीच जगह होने का दूसरा कारण ये है कि कभी कभी ऐसा भी होता है कि छोटे बच्चे अंदर से टॉयलेट लॉक कर लेते हैं और फ्रेश होने के बाद उन्हें समझ नहीं आता कि लॉक को कैसे खोला जाए। ऐसी परिस्थिति में अगर बच्चे की मदद के लिए टॉयलेट के बाहर कोई ना हो तो बच्चे स्वयं ही दरवाजे के नीचे से बाहर निकल सकते हैं। मॉल के टॉयलेट्स दिन रात इस्तेमाल होते रहते हैं, जिससे वहाँ का फर्श लगातार खराब होता ही रहता है। फर्श और दरवाजे के बीच जगह होने से टॉयलेट की सफ़ाई करना आसान हो जाता है। वाइपर और मॉप को आसानी से घुमा सकते हैं और क्लीनिंग को मेंटेन रखा जा सकता है। यदि टॉयलेट के अंदर कोई मेडिकल इमरजेंसी हो जाती है और दरवाज़ा लंबे समय तक बंद रहता है तो ऐसा होने से बाहर लोगों को पता चल जाएगा कि अंदर के व्यक्ति को किसी तरह की परेशानी है, जिसकी वजह से कोई बड़ी देर से अंदर है और बाहर नहीं आ रहा है या रही है। और ऐसी इमरजेंसी में दरवाजे और फर्श के बीच का GAP बहुत ही उपयोगी साबित हो सकता है। कीमती समय की बचत करते हुए उस व्यक्ति को स्टॉल से बाहर निकालना बहुत आसान होता है। उद्देश्य ये भी हो सकता है कि दरवाजे और फर्श के बीच जगह होने से बाहर वाले लोगों को आपके पैर आसानी से दिख जाते हैं। इसकी वजह से कोई भी व्यक्ति भूल कर भी अंदर जाने की गलती नहीं करेगा और यह अनावश्यक कतार को भी रोकता है। छोटा दरवाज़ा होने से हवा का आदान प्रदान निरंतर टॉयलेट में बना रहता है, जिसकी वजह से अंदर बैठे व्यक्ति को सफिकेशन की समस्या या घुटन को रोका जा सकता है। यदि आपके पास टॉयलेट पेपर खत्म नहीं हुआ है तो शुक्र मनाएँ क्योंकि ये काफ़ी शर्मनाक हो सकता है। अच्छी बात यह है कि दरवाज़ा नीचे से खुला हुआ है और आप पूरी तरह से गंदे और शर्मिंदा नहीं होंगे। एक फ्रेंड या फिर स्ट्रेंजर आसानी से आपको डोर के GAP से टॉयलेट पेपर पास कर सकता है।